नमस्कार, RK dangi चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पुलिस का जो फर्स्ट स्टेज का कांस्टेबल का रिजल्ट आया था, उसका सेकंड स्टेज यानी Physical टेस्ट का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि ग्वालियर जोन में कितने स्टूडेंट का Physical वेरिफिकेशन या द्वितीय चरण, जिसमें प्रमाण पत्र और साथ ही साथ आपका शारीरिक प्रवीणता परीक्षा को संपन्न कराया जाएगा, इसका पूरा शेड्यूल दिया है। दोस्तों, इस वीडियो में ये भी आपको साफ-साफ क्लियर मैसेज मिलेगा कि अब आगे की जो भर्तियां वो भी बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएंगी। अभी कंफ्यूजन नहीं है, सरकार फ्रंट फुट पे बैक फुट पर नहीं है किसी भी रिजल्ट को, किसी भी परीक्षा को लेके, चाहे आपकी टीचर भर्ती हो, पुलिस परीक्षा को लेके भी बहुत सारे जो अब डिजिटली हमको जानकारियाँ मिली थी कि उसको रिजल्ट को लेके कंप्लेन थी लोगों की, लेकिन उसने सिरे से खारिज कर दिया गया, कर दिया है मध्य प्रदेश सरकार ने। तो इस जो वीडियो, इसमें जो जानकारी जो निकल के आ रही है, इससे आपको ये लग गया है कि अभी पुलिस कांस्टेबल की Physical टेस्ट बिल्कुल कंडक्ट किया जा रहा है टाइम पर। ये एक सेंटर पर पाँच हज़ार लगभग विद्यार्थियों का लिया जाएगा, पाँच या छः सेंटर है, चार गुना पाँच गुना लोगों को इसमें बुलाया गया है। मेरिट फिर बाद में आएगी रिजल्ट। अब आप समझ लीजिए इसमें हर दिन दो सौ लोगों का Physical टेस्ट होगा। इसमें अगर हम बात करें कि एक समिति बनाई है ग्वालियर ने, उस समिति की बात करें, ये लोगों को बनाया गया है कि इसमें मुख्य समिति या दस्तावेजों का परीक्षण की समिति अलग है, शारीरिक प्रवीणता परीक्षा की समिति अलग है। ये समिति पूरा आपका चेक करेगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ साथ आपको पूरी जानकारी इसमें रहेगी। अगर हम बात कर लें, अब Physical टेस्ट की बात करें हम, शारीरिक दक्षता, तो Physical एफिशिएंसी टेस्ट भी बोलते हैं इसको, पीईटी। तो ये इसकी जो डेट है नौ मई से चालू हो जाएगी। जिनका रिटर्न निकला हुआ है तो वो अपनी तैयारी चालू कर दें। नौ मई से आपका Physical टेस्ट चालू होगा और साथ ही साथ ये पाँच जून तक कंप्लीट कर लिया जाएगा। और जो डेट दी हुई है सोलह, बाईस और उनतीस मई को छोड़कर सभी दिन दो सौ लोगों का एक दिन में टेस्ट लिया जाएगा। ये ग्वालियर में जिन लोगों का है वो उन्होंने डेट दे दी है। परीक्षा का समापन दिनांक पाँच जून है। ये परीक्षा कंप्लीट हो जाएगी और परीक्षा समाप्ति के बहुत जल्द आपको लगभग जून या जून लास्ट में या जुलाई फर्स्ट वीक में आपका फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो ये वीडियो बना दिया, इस वीडियो को आपको अभी के अभी शेयर कर देना है और ये वीडियो उनको भी शेयर कर दें जिनको ये लग रहा है कि अभी परीक्षाएं आगे जाएंगी। बहुत जल्द अभी हुआ क्या है, विभाग बदला है। पहले आपका जो नोडल डिपार्टमेंट था तकनीकी शिक्षा विभाग था, अभी वो सामान्य प्रशासन विभाग हो गया। इस वजह से कुछ एक दिन लग सकते हैं, एक सप्ताह या दो सप्ताह, फिर आपके सारे के सारे फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की जो भी शेड्यूल्ड परीक्षा हैं वो आपकी उनके एप्लीकेशन फॉर्म डलना स्टार्ट हो जाएंगे। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी नई वीडियो के साथ। अधिक जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।